प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने जमीन घोटाले मामले पे आरोपित बिष्णु अग्रवाल पर बड़ी कार्रवाई की है। बताया जा रहा है कि ED ने रांची के कारोबारी विष्णु कुमार अग्रवाल से करीब साढ़े छः घंटे तक पूछताछ की, जिसके बाद रात करीब साढ़े साढ़े दस बजे उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अब तक इस मामले में आईएएस छवि रंजन समेत कुल तेरह लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने रांची में जमीन घोटाला मामले में आरोपित बिष्णु अग्रवाल पर बड़ी कार्रवाई की है। बताया जा रहा है कि ED ने रांची के कारोबारी विष्णु कुमार अग्रवाल से करीब साढ़े छह घंटे तक पूछताछ की, जिसके बाद करीब साढ़े दस बजे उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अब तक इस मामले में आईएएस छवि रंजन समेत कुल तेरह लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। इस खबर की अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ नीरज जुड़ चुके हैं। नीरज, बिष्णु अग्रवाल से साढ़े छह घंटे ED के द्वारा पूछताछ करने के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, क्या कुछ अपडेट है?
देखिए, जमीन घोटाले मामले में ये तेरहवीं गिरफ्तारी है। इससे पहले बारह लोगों की पहले ही गिरफ्तारी हो चुकी है और बता दूं कि चेशायर होम मामले में ये तीसरी गिरफ्तारी है। इससे पहले दो लोग जो भरत भरत प्रसाद और राजेश राय, जिन पर आरोप था कि उन्होंने जमीन के जो मूल दस्तावेज है उसको हेराफेरी कर कर पुनीत भार्गव, जो कि पावर ब्रोकर कहे जाने वाले प्रेम प्रकाश का करीबी था, उससे बेचा और पुनीत भार्गव से जो बिष्णु अग्रवाल व्यवसायी है उस उन्होंने जो जमीन है उसको खरीदा और उन पर आरोप है बिष्णु अग्रवाल पर कि इन्होंने विवादित जमीन को खरीदा है और इस इन पर लगातार आरोप लग रहा था। इन्होंने जितने भी जमीन खरीदे हैं सभी विवादित जमीन रहे और कहीं ना कहीं इनका जो है उसमें संलिप्तता रहा है। बता दूं कि इनको अभी तक जो कह सकते हैं कि पांच बार समन भेजा गया है। इससे पहले जो है दो बार समन पे वो हाजिर हुए थे। पहले समन पे वो जब हाजिर हुए थे उन्होंने स्वास्थ्य कारणों का हवाला दिया था। उसके बाद ED ने एक घंटे के बाद उन्हें छोड़ दिया था। उसके बाद 21 जून को ये आए थे, नौ घंटे की पूछताछ के बाद इन्हें छोड़ दिया गया था। लेकिन ED के जो जवाब थे उसमें उन्होंने स्पष्ट जवाब नहीं दिए थे, जिसके बाद से उन्हें फिर से समन भेजकर 17 जुलाई को हाजिर होने का निर्देश दिया था। इन्होंने अपने स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए 17 जुलाई को समय मांगा था और इसके बाद 26 जुलाई को ED की ओर से समय दिया गया था। 26 जुलाई को भी इन्होंने ईमेल भेजकर ये कहा था कि इनके घर पे पूजा इस वजह से ये नहीं हाजिर हो सकते। उसके बाद 31 जुलाई यानी कि कल के डेट में इन्हें आना था। लगभग 11 बजे का समय दिया गया था, लेकिन एक व्यक्ति आते हैं इनकी ओर से और ED को जानकारी देते हैं कि बिष्णु अग्रवाल रांची में नहीं है, वो दिल्ली में ट्रीटमेंट कराए कराने गए हुए हैं। तो उसके बाद साढ़े तीन बजे का ये जानकारी दिया था कि साढ़े तीन बजे बिष्णु अग्रवाल ED कार्यालय पहुंचेंगे, लेकिन बिष्णु अग्रवाल लगभग चार बजकर पांच मिनट में ED कार्यालय पहुंचते हैं और दिल्ली से वो रांची एयरपोर्ट पहुंचते हैं और रांची एयरपोर्ट से क्योंकि पास में ही पड़ता है ED कार्यालय तो वहां पर पहुंचते हैं और लगभग 3 से 4 घंटों की पूछताछ के बाद जो है ये बातें सामने आने लगती है कि बिष्णु अग्रवाल को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन जब नौ साढ़े नौ बजता है तो ये पुष्टि भी हो जाती है कि बिष्णु अग्रवाल जो है वो गिरफ्तार हो चुके हैं। तो कह सकते हैं जो जितने भी आरोपी हैं जो जमीन घोटाले में संलिप्त रहे हैं वो उनकी मुश्किलें लगातार बढ़ रही है, क्योंकि इस मामले में अभी तक जो है 13वीं गिरफ्तारी हो चुकी है। 10 गिरफ्तारी जो है सेना की जमीन घोटाले में हो चुकी है और ये तीसरी गिरफ्तारी जो है ये चेशायर होम से संबंधित है। तो कह सकते हैं कि एक ओर जहां मनी लॉन्ड्रिंग का मामला भी लगातार सामने आ रहा था और दूसरी ओर जमीन घोटाला का मामला सामने आ रहा था, तो जितने भी आरोपी है लगातार जो सोच रहे थे कि वो बचकर निकल जाएंगे, कहीं ना कहीं ED उनके लिए एक तरह से मुश्किल साबित करने में जो है दिख रही है और लगातार गिरफ्तारी के बाद अब उस महकमे में खलबली मच गई है। जी पल्लवी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारियों के लिए।